Hello everyone and welcome to our channel Apna Insurance Wala. तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हमें अपने बच्चों की शिक्षा की योजना करना इतना महत्वपूर्ण क्यों है, why child education planning is very important in 2024। माता पिता अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं और उनकी देखभाल के लिए अपनी शक्ति से भी सब कुछ करते हैं। जब उनकी शिक्षा और भविष्य की फाइनेंशियल सिक्योरिटी की बात आती है तो समय पर निवेश करना, इन्वेस्टमेंट करना अन्य काम की तुलना में अधिक महत्व, अधिक इम्पॉर्टेंट हो जाता है, जिसे वो हमेशा एक प्रेफरेंस देते हैं। शिक्षा के बढ़ते खर्च के कारण अपने बच्चे के लिए निवेश करना एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। बच्चे की भविष्य की वित्तीय सुरक्षा के लिए योजना बनाना एक पेरेंट्स के लिए चुनौतीपूर्ण काम होता है। बच्चे के वित्तीय भविष्य, फाइनेंशियल फ्यूचर की सुरक्षा के लिए सही समय पर सही निवेश का निर्णय लेना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है हर पेरेंट्स के लिए। आप सोच कर देखिए, आपका बच्चा बहुत मेहनत करता है और बहुत अच्छे मार्क्स लेके आता है ट्वेल्थ में, लेकिन जब उसे हायर एजुकेशन के लिए जाना होता है तो वो आपके पास आता है और आपसे कहता है, पापा या मम्मी मुझे इतने पैसे चाहिए और मैं ये कोर्स करना चाहता हूँ। यही आपका असली इम्तिहान होता है। अगर आपके पास उसके एजुकेशन के लिए कोई प्लानिंग नहीं की हुई है, कोई पैसा इकट्ठा नहीं किया हुआ है, तो आप उसे क्या जवाब देंगे? उसके लिए आप या तो लोन लेंगे या कोई प्रॉपर्टी बेचेंगे या फिर किसी से उधार लेंगे, और ये तीनों ही आपको अर्जेंट नहीं मिल पाएगा। तो आप सोच के देखिए कि बच्चे पर क्या बीतेगी। वह यही सोचता रहेगा कि मैंने इतनी मेहनत करी और सिर्फ आज पैसे की वजह से वो अपनी हायर एजुकेशन को नहीं पूरा कर पा रहा है, और उसे कितना दुख होगा। और जितना दुख उस बच्चे को होगा उससे कई गुना दुख आपको भी होगा। अब एक दूसरी तरफ से सोच के देखते हैं कि आपने एक पूरी प्लानिंग की हुई अपने बच्चे के फ्यूचर के लिए। अब उसने ट्वेल्थ पास किया और वह आपके पास आया और उसने कहा, पापा या मम्मी मुझे ये कोर्स खरीदना है या ये कोर्स करना है। तो आपने तुरंत कहा, हाँ बेटा मैंने हर चीज़ का पूरा अरेंजमेंट किया हुआ है। और तो बच्चे के अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, वो अपने आप आगे बढ़ने की सोचेगा। उसे पैसे की चिंता करने की बजाय अब आगे उसे और कैसे पूरी मेहनत से काम करना है, अब वो इस बारे में सोचेगा। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं इस बात को कि जैसे आप सुबह उठते हैं तो सबसे पहले आप अपनी रसोई में पानी पीने का भरते हैं, उसे स्टोर करके रखते हैं। जिस जिनके यहाँ टैप है वो टैप से पानी भरते हैं, जिनके यहाँ हैंड पंप है वो हैंड पंप से भरते हैं, कई लोग समरसीबल से भरते हैं, कई कुएं में जाकर पानी को अरेंजमेंट करके रखते हैं और अपनी रसोई में पानी को जमा कर लेते हैं, उसको संभाल कर रखते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि वही पानी हमें दिन भर भोजन पकाने या पीने के लिए ज़रूरी है। अगर हम किसी दिन पानी भरना भूल जाते हैं तो पूरा दिन हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है।
आप प्यास लगने पर पानी भरने नहीं जाते हैं, बल्कि आप पानी का इंतज़ाम पहले से ही करके रखते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि आपको पानी की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी। तो जब आप इतनी छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हैं तो अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए सेविंग जैसे महत्वपूर्ण बात को एक आप इग्नोर कैसे कर सकते हैं। आपके बच्चे बड़े होंगे और आपको एक बड़ी धनराशि की ज़रूरत पड़ेगी, चाहे आपका बच्चा डॉक्टर बने या इंजीनियर बने, चाहे वो कोई बिजनेस करे, पर हर एक चीज़ के लिए आपको बड़ा खर्च की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसीलिए आपको अपने बच्चे के फ्यूचर के लिए अभी से एक इंश्योरेंस करना चाहिए, हम इसे प्लान करके रखना चाहिए। तो आपको LIC में बहुत सारे ऐसे इंश्योरेंस प्लान मिलेंगे जिससे आप अपने बच्चे के फ्यूचर को सिक्योर कर सकते हैं और उनकी एजुकेशन के लिए आज ही से प्लानिंग कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से हम पॉइंट्स में समझ लेते हैं कि बच्चे की एजुकेशन हमें किस कारण से करनी चाहिए। सबसे पहला पॉइंट है ब्राइट फ्यूचर। एजुकेशन बच्चे की भविष्य की सफलता की नींव है। अपनी शिक्षा की योजना बनाकर माता-पिता एक टेंशन फ्री लाइफ जी सकते हैं और अपने बच्चे को एक ब्राइट फ्यूचर दे सकते हैं। दूसरा पॉइंट है फाइनेंशियल सिक्योरिटी। आज के टाइम में ट्यूशन फीस, किताबें या एजुकेशन से रिलेटेड कई खर्चे इतने महंगे हो गए हैं, अगर माता-पिता आज ही से उसकी प्लानिंग नहीं कर पाएंगे तो आने वाले साल में उन्हें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो प्लानिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। अगला पॉइंट से बात करते हैं डेवलपिंग चिल्ड्रन। हर बच्चे के लिए शिक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर बच्चे का विकास आप करना चाहते हैं तो उसे एजुकेशन देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर अच्छा भविष्य चाहिए तो अच्छी एजुकेशन देना बहुत ज़रूरी है। जिस लाइन में बच्चा जाना चाहता है उसके लिए आपका अरेंजमेंट करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक अच्छी योजना बनाते हैं तो आप प्रूफ कर देंगे कि आप एक बेस्ट पेरेंट हैं, क्योंकि वह चीज़, हर चीज़ की योजना बनाने से आपकी लाइफ बेस्ट हो जाती है। जैसे कि अगर आप पूरे दिन की योजना बना के चलते हैं तो आप पूरे दिन स्ट्रेस फ्री रहेंगे, क्योंकि आपको पता है आपके सारे काम एक पर्टिकुलर टाइम पे पूरे हो जाएंगे। अगला पॉइंट है long term financial planning. Education के लिए प्लानिंग करना, बच्चे की एजुकेशन के लिए प्लानिंग करना एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग होती है, क्योंकि जब बच्चा पैदा होता है तुरंत उसको पैसे की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि एजुकेशन एक पूरी लाइफ टाइम प्रोसेस है। तो बच्चा आज नहीं लेकिन आज ट्वेल्थ पास करेगा, ट्वेल्थ के बाद उसे पैसे की ज़रूरत पड़ेगी, तो ये एक, एक टाइम पे उसको पैसे की ज़रूरत, आप पंद्रह साल या बीस साल कुछ टाइम तक पैसे, थोड़ा-थोड़ा पैसा आप जमा करके अब बच्चे को इकट्ठा अमाउंट दे सकते हैं उसकी एजुकेशन प्लानिंग कर लेते हैं तो अपने आप को आप स्ट्रेस फ्री फील करते हैं। कोई भी काम अगर आपने पूरे दिन को सुबह से मॉर्निंग में ही प्लान कर लिया हो तो आज पूरे दिन में इसी समय यह काम करेंगे, ये आप डिसाइड कर लेते हैं, इससे आप पूरा स्ट्रेस फ्री रहते हैं। तो ये तो पूरे जीवन की बात है, पूरे जीवन भर आपको ज़रूरत पड़ती है अपने बच्चे को अच्छी शिक्षा देने की। तो एक स्ट्रेस फ्री लाइफ तभी मिल सकती है जब आप हर एक चीज़ की प्लानिंग करके रखते हैं। और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है हर माता-पिता के लिए।
अपने नेक्स्ट वीडियोस में हम आपको बताएंगे LIC में कौन-कौन से ऐसे चाइल्ड एजुकेशन प्लान हैं जो आप अपने बच्चे के लिए ले सकते हैं। और दूसरी बात, हमें हमेशा सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि इस टाइप की वीडियो आपको हमेशा मिलते रहेंगे। Thank you everyone.